अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब निक है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिए और वीडियो पसंद है तो लाइक करना बिल्कुल नहीं बुलिएगा फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप बैच वाइज यानि के एक्सपारी डेट वगरा कैसे डाल सकते हैं अपरे प्रोड़क्ट के उपर और उसके हिसाब से परचेस और सेल कैसे कीजिएगा साथ में कुछ ऐसे प्रोड़क्ट होते है जिसमें एक्सपारी और मैनुफेक्टरिंग डेट तो नहीं होती लेकिन बैच वाइज डिटेल्स होती है जैसे कि आप मोबाइल कंपनीज वगरा की बात कर लीजिए तो ये सारी चीज़ आप कैसे कीजिएगा और कैटेगरी कैस अगर आपके पास ऐसा कोई प्रोड़क्ट है जिसमें बैच वाइस डीटेल्स भी है और साथ में आपको expiry date और manufacturing date भी है तो आप इस दोनों options को yes कीजिएगा और अगर category करनी हो yes तो कर लीजिएगा मैं आपको फिलाल अभी ये तीनों चीज़े बताना हूँ एक साथ आप अपनी situation के हिसाप से use कर सकते हैं इसे तो जैसे मैंने वहाँ पर वो तीनों options yes की उसके मैं यहां पर देखिए मैंने एक create किया है आपको mobile company का item है यह वाइप के 5 mobile है ठीक है यहां पर group मैंने create किया यहां से आप रहते हुए भी group create कर सकते एल्ट के सथ c press करके और अगर मान कर चलिए किसी group को आपने create किया उसे modify करना है या देखना है तो उसके लिए आपको control के सथ enter है shortcut की यहां से और friends चाहें तो आप group में जो आपको group में बहार option दिया हो था group का वहां से भी जाके आप group create करके भी आ सकते है तो लेनों मैंने लि और उसके बाद category में यहां पर alt के सथ c यहां पर भी आप प्रेस करके यहां से रहते हुए भी बना सकते है category otherwise आप category के लिए पर आपको option दिया हुआ है बहार में आप वहां से category पहले से create करके भी आ सकते हैं तो alt के साथ c प्रेस कीजिए और अगर आपको देखना है तो फिर अगर आपके पास option सारे maintain in batches अगर suppose कीजिए आपका जो प्रोड़क्ट है जो भी प्रोड़क्ट है उसमें स्विफ batch number है तो उसके लिए आपको maintain in batches को yes करना होगा इससे yes करना होगा लेकिन अगर उसमें manufacturing date और expiry date भी है तो इस दोनों options को भी yes कीजिए तो mobile में तो ऐसी को कोई date होती नहीं manufacturing or expiry date इसलिए हम उसे yes करेंगे नहीं फिर GST applicable से delta GST details में हम अपनी सारी जो भी text वगरा की details है वो fill कर देंगे अगर इसके बड़े में ज्यादा आपको जानना हो कि कैसे सही से fill की जाती है तो मेरी इसके पर already बहुत सारी videos है उसमें मैंने explain किया हुए उसक आपको inclusive का भी option यहीं पर add कर देना है इसके बाद यहां पढ़ाते हुए आपको MRP सेट कर देनी है तो यहां पर भी मैं इससे ज्यादा क्लियर करनी नहीं हूँ क्योंकि यह मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है अब इसके बाद हम इससे सिर्फ इसे accept कर लेना है इसी तरीके से मैंने एक medicine का stock create किया हुए जिसमें मैंने expiry और manufacturing rate दोनों ली हुई है क्योंकि medicine में दोनों चीज़े होती है और batch नंबर भी होता है तो यहां पर देख सकते हैं सब कुछ as it same है जैसे मैंने बताया हम आपर ख कुछ increase past करके रखे हैं purchase और sale की वह मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे एक देखे यह entry मैंने पास की यह purchase की इसमें मैंने medicine purchase किया है डेट डल दी supplier invoice नंबर उसके बद फिर वापस से date डल दी जो billing date है उसके बद party का नाम उसके बद purchase laser मैंने select कर लिया आप मैंने यहाँ पर item select किया medicine यहाँ पर देखे आपके समने इस तरीक एक window आएगी go down पूछा जाएगा अगर आपने go down activate कर करके रखाओगा तो अगर नहीं किया होगा तो नहीं पूछा जाएगा वो भी आपको F11 यानी features में जाकर आपको inventory features में जाके yes कर सकते category के उपर यू आला option होता है go down का उसका go down create कर लिजेगा तो आएगा otherwise नहीं आएगा यहाँ पर आप जब आईएगा तो आपसे new number आएगा यह तो मैंने create करके रखाए new number आएगा यहाँ पर आपको type करना है जो भी batch number हो उस product का वो आप यहाँ पर type कर दें वह automatically हट जाएगे वह आपको वहाँ भले दिखाई देगी जहां पर इसके reporting रहती है लेकिन expiry date जो रहेगी वह पूरी फुल लाएगी जो आप डालिएगा यहाँ पर expiry date डाल दीजिए उसके बाद इससे intent टकर करके accept कीजिए उसका cght, sght जो भी है tax वह आप applicable कर date वगरा वह मैंने off ही रखी हुई थी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी जब आएंगे जब आप item वगरा select कर लेंगे तो new number आएगा इसमें जाकर आपको batch number type कर लेना है तो आपके पास आ जाएगा batch number तो आप उससे यहाँ पर choose कर लेंगा उसके बाद simply जैसे quantity और rate वगरा डालते हैं डालकर इसे accept कर लेंगे अब हम sale के बाद कर लेते हैं कैस में मैं sale कर रहा हूँ यह mobile आप देख लेते हैं इसमें क्या conditions होती हैं यहाँ पर आप आएंगे तो आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं batch number जितने भी batch number आपने create के होंगे purchase के time वो सब आ ज accept करेंगे friends आप देख रहेंगे कि यहाँ पर rate inclusive of tax का एक column आ रहा है यह आपके में हो सकता है में भी नहीं आता हो तो इसके लिए मैं बता देता हूँ फिलाल लेकिन मैंने इसके उपर भी वीडियो बनाई हुई है पहले ही से मैंने सब explain किया हुए अगर आपके में यह नही यहाँ पर भी 6000 और यहाँ पर भी 6000 आप देख सकते हैं और अगर friends suppose किजिए यह column आप नहीं लाना चाहते हैं अपने watcher में तो इसके लिए मैंने बताया जब stock item create करते हैं तो वहाँ पर मैंने inclusive tax option activate करने बोला था अगर आप आप वहाँ पर भी कर देते हैं तो जो आप MRP set की जाएगा वह भी situation आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो सारी चीजे मैंने अपने पिछले वीडियो में बताई हुए इसलिए मैं सारी explain कर नहीं रहूं यहाँ पर उसके पर देखिए यहाँ पर sales के लिए मैंने medicine भी sales की है तो उसके लिए मैं दिखा देता हूं आपको कैसे करना है यहाँ पर देखिए medicine select किया go down select किया best number जो था वो select किया और यहाँ पर best number select करते ही यहाँ पर अपने expiry date और manufacturing date सब आ गई और simply मैंने entry pass कर दी तो अब हम चलते हैं देख लेते हैं कि इसकी reporting हमें कहां देखती है तो हमें display में आना है और यहाँ पर हमें आना है inventory books में और batches में यहाँ पर medicine की देखनी है तो medicine की उसके बाद batch नंबर name of batch यहाँ पर आ जाएंगे सारे जो भी batch का देखना हो देख सकते हैं आपको सारी reporting यहाँ पर दिखाई देगी कि कितना purchase हुआ कितना sale हुआ उसी तरीके से अगर आप item wise देखना चाहते है तो item wise देख सकते हैं aging analysis देखना चाहते हैं moment analysis देखना चाहते हैं सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं inventory books में आकर तो friends I hope कि आपको यह मेरा वीडियो समझ में आया होगा और आपके लिए helpful रहा होगा तो अगर आप इस वीडियो को अच्छा लगाओ आपको यह वीडियो तो please वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इससे अपने friends के साथ जहूर सेर कीजिए THANK YOU FRIENDS